हाय दोस्तों, आइए मैं लेकर आया हूँ Omnigel इस मलहम के बारे में। Omnigel मलहम किस तरह से हमारे शरीर में काम करता है और कौन सी कंपनी की बनाई हुई ब्रांड है, इसे समझना ज़रूरी है और इसका कॉम्बिनेशन क्या है और कब कब कहाँ पे उपयोग किया जाता है। इस तरह का मांसपेशियों का दर्द, खिंचाव और मोच में पीठ दर्द और जोड़ों का दर्द और गर्दन का दर्द में इसे उपयोग किया जाता है। तो साथ ही साथ दोस्तों, इसे समझना ज़रूरी है Omnigel का लाभ किन बीमारियों में किया जाता है। दर्द, सूजन, जकड़न से राहत पाने के लिए for fast relief for pain, sprain and strain. तो ये जो है Omnigel का लाभ जोड़ों में दर्द, मांसपेशियों में दर्द, ऑस्टियोआर्थराइटिस, गठिया संबंधित दर्द और टांगों में दर्द और बदन में दर्द जैसी समस्या में यह बहुत ही लाभकारी है। इसका combination virgin lisan oil, diclofenac डिमेंथ्रोन और मैथिली सैलिस एंड मेंथोल जेल है। तो ये जो है आपको कहाँ पे लगानी है, प्रभावित स्थान जहाँ पे आपकी चोट या मसल्स पे दर्द है या ऑस्टियोआर्थराइटिस जैसे आपको हड्डियों में कमजोरी के कारण से दर्द बनी रहती है, ऊपरी सतह में इसे लगाया जा सकता है और अंदरी सतह के लिए आप उसे कैल्शियम की दवा ले सकते हैं। तो ये जो है ऊपरी सतह में उपयोग किया जाता है। तो प्रभावित स्थानों को पहले साफ करना है, जहाँ पे आपकी चोट लगी है उसे आप साफ करके पानी से, गुनगुने पानी से, सामान्य पानी का इस्तेमाल करें और अच्छी तरह से उसे कपड़े में भिंगा कर थोड़ी सी साफ कर लें। उसके बाद इस मलहम को लगाइए ताकि जो है आपको बहुत ही अच्छा लाभ मिलेगा। और साथ ही साथ Omnigel का उपयोग करने के बाद कुछ देर आराम करने की ज़रूरत है ताकि वह बेहतर तरीके से काम कर पाए। तो समझ ही गए होंगे दोस्तों, Omnigel का अधिक उपयोग नहीं करना है, इसे मात्र सुबह और शाम यानी एक दिन में दो बार ही उपयोग करना है। और साथ ही साथ स्तनपान कराने वाली महिलाओं को Omnigel लगाने से पहले एक बार अपने नज़दीकी डॉक्टर से ज़रूर संपर्क कर लें। Omnigel का इस्तेमाल करने के दौरान प्रभावी स्थान यानी जिस जगह पे आपकी मसल्स खिंचाव है, चोट लगी है या फिर सूजन जकड़न हो गया है, आपकी जो है खिंचाव पड़ गया है नस, और जैसे बोलते हैं देहात में हाथ पैर मुरक जाता है और सूजन हो जाता है, उस तरह से स्थान पर गर्म पानी का प्रयोग नहीं करना है, यानी सिकाई नहीं करना है। यदि सिकाई करते हैं तो फिर ये मलहम लगाने की ज़रूरत नहीं है। सिकाई करेंगे और ये मलहम लगाएंगे तो आपको साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकता है, इसलिए उसको केवल साफ करना है। हल्के गुनगुने पानी से पोंछ लें, उसके बाद जो है इस मलहम को हल्के हल्के से मालिश करना है और आप बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिल सकता है। आपकी यह बहुत ही राहत देगी। तो इसे सिप्ला कंपनी बनाती है, 30 ग्राम का पैक है और इसकी एक सौ दस रुपये एम आर पी है और प्रत्येक मेडिकल स्टोर में ये आसानी से मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए। जय हिंद।